हेलो फ्रेंज, वेलकम बेक टू माई चैनल, तो फ्रेंज, आज मैं आपके साथ शेर करने वाले हूँ, डाक सरकल को दूर करने वाला नेचरल नुसका, तो फ्रेंज, इस नुसके से कोई भी केमिकल प्रोड़क को यूज किये बिना ही आपको दो दिन में फर्क दिखेगा, त और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें, तो फ्रेंज, चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं, फ्रेंज, डाक सरकल के कारण हम ठके हुए लगते हैं, वूमन के साथ साथ मैल को भी ये प्रॉब्लम होती है, हम डाक सरकल को छुपाने के लिए कंसीलर या त बहुत ही संसेटिव होती है, इसलिए कोई भी चीज यूज करने से पहले हमें सोचना पड़ता है, ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, जो नेचरल हैं, और उसको हम आखों के नीचे के डाक सरकल को दूर करने के लिए यूज कर सकते हैं, तो फ्रेंज, मैं भी ऐसे ही दो नेच चीज़े लेकर आई हूँ, जिससे आप आखों के नीचे के डाक सरकल को तूर कर सकते हैं, और वो दो इंग्रेडियंट्स हैं, हनी और कॉफी, सो फ्रेंज, डाक सरकल को तूर करने के लिए मैंने लिए हैं, सिर्फ ये दो इंग्रेडियंट्स, एक कॉफी पावडर और दूसरा हनी, कॉफी में मिलने वाला कैफिन काले डाक सरकल के लिए बेश्ट है, क्यूंकि ये ब्लड सरकूलेशन को सुधारने में मदद करता है, कैफिन में संचित पाने को शोशने के शमता होती है, और वो आखों के आसपास के सुजन को भी घटाने में हल्प करता है, सो फ्रेंट्स कॉफी पाउडर डाक सरकल को दूर करने के लिए एक बेश्ट उपाई है, उसको आप दूसरी चीजों के साथ मिला कर भी यूज़ कर सकते हैं, कॉफी में मिलने वाला टैनिंग स्कीन को जमकधर भी बनाता है, जो डाक सरकल को दूर करने में हमें हल्प करता ह फ्रेंट्स हनी के बात करें तो हम सब जानते हैं कि सहथ एंटी ओक्सेडन का पावर हाउस है हनी में एंटी बेक्टिरियल और एंटी इंफ्रेमेंटरी गुण है जो डाक सरकल से छुटकारा दिलाने का बेश्ट उपाई है हनी ऐसी चीज है जो आखों की कोमल स्कीन पे सुरक्षित तरीके से लगाई जा सकती है इससे कोई नुक्षान नहीं होता है हनी में नैचरल ब्लीचिंग का भी गुण है जो डाक सरकल को दूर करने में हेल्प करता है फ्रेंट्स इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो आप एक clean बाउल लीजिए इसमें एक चमच कौफी पाउडर लीजिए ये देखे मैने पहले से ही एक चमच कौफी पाउडर लिया हुआ है अब आप इसमें एक चमच हनी एड़ किज़िए आप कौफी पावडर और हनी अपने हिसाब से ले सकते हैं यह दिखे अफ कौफी पावडर और हनी को अच्छे से मिक्स कर लिजिए अगर आपको लगे कि हनी की क्वांटेंटी थोड़ी ओच कम है तो आप इसमें थोड़ा और एड़ कीजिए अब आप इसे अच्छी तरीके से मिला लिजिए यह देखे फ्रेंट्स यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब आप इसको आपकी आखों के नीचे जो डाक सरकल है इस पे लगाए और हलके हाथों से मसाज कीजिए यह देखे मैं आपको इसे हाथों पे लगा के देखाती हूँ इसको आप डाक सरकल के नीचे लगाए और हलके हाथों से ऐसे मसाज कीजिए मसाज करने के बाद आप इस मास को 15-20 मिनिट के तक रहने दे और फिर बाद में आप इसे थंडे पाने से वाश कर लिजिएगा लेकिन आप लगाने के बाद इसको थोड़ा हलके हाथों से मसाज जरूर कीजिएगा फिर आप इसे 15-20 मिनिट के मिनिट तक रहने देजिए फ्रेंट्स अच्छा रिजर्ट पाने के लिए आप इसे रेग्यूलर यूज कीजिए ये एक नेचरल इंग्रिडियन्ट से बनाया गया है जैसे कि हनी और कॉफी इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अगर आपको कुछ स्क्रीन प्रॉब्लेम हो तो आप इसे यूज कने से पहले पेच्टेस जरूर कर सकते हैं आपको मेरी ये टिप्स कैसी लगी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आई होब आपको ये टिप्स जरूर पसंद आयेगी और आप इसे एक बार यूज करके जरूर देखे ये एक अच्छा रिजर्ट भी देती है सो फ्रेंड्स थैंक यू टेक केर